पुरानी और बिल्कुल सुनसान बिल्डिंग थी एक बात समान थी, जो भी वहाँ जाता था, लोट कर नहीं आता था मेरा बेस्ट्रिंट सैम्यल और मैं बहुत ही बड़े उच्सोख हैं जब बात इस तरह के अजीब और विचित्रे चीजों की खोच की आती है इसलिए हमने तय किया कि हम वहाँ जाकर इसकी जांच करेंगे जबसे आखरी खुमशिदा का केस आया था, तब से ही पुलिस दिन बर लगातार उस बिल्डिंग के आसपास पहरा दे रही थी ताकि किसी को भी अंदर जाने से रोका जा सके इसलिए हमने रात तक का इंदजार करना पड़ा खरीब साड़े दस बजे सैम्यल मेरे घर आ गया और हम तयारी करने लगे हमने अपने साथ खाने का कुछ समान रखा, कुछ गरम कपड़े और मेरी हैंडगर अगर हम वहाँ फस गए तो उसके लिए हम तकरीबन साड़े ग्यारा बारा बजे के आसपास घर से निकले और कुछ ही मिन्टों के बाद उस बिल्डिंग के पास पहुँच गए जैसे ही हम गाड़ी से बाहर निकले तो मैंने देखा कि उस बिल्डिंग के आसपास काफी धुंद थी क्योंकि वो सर्दियों का मौसम था इसलिए इस बात ने हमें उस समे तरह परेशान नहीं किया लेकिन जो भी हो वो धुंद थी तो बहुत ज्यादा हमने अपना समान लिया और अंदर की ओड़ जाने लगे बिल्डिंग के अंदर जाने का दर्वाज़ा बन था इसलिए हमें खड़की तोड़कर अंदर जाना रहा हमने पहले अपना समान बिल्डिंग अंदर फैका और फैर खुद अंदर खुश गए वो मेरे जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी अगर मैं वक्त में पीछे जा सकता तो कभी इस नर्क में पैर नहीं रखता वहां पहुचते ही जिस बात पर मेरा सबसे पहले ध्यान गया वो ये था कि वो जगह कितनी ज्यादा अंधेरे से भरी थी हाला कि हमारे पास LED फ्लैश लाइट्स थी लेकिन वो ज्यादा मदद नहीं कर रही थी हमें अपने आगे सिर्फ तीन फीट दूर तक ही दिखाई दे रहा था लेकिन फिर भी हमने सोचा कि हम अपनी तलाश जारी रखेंगे सामियल ने अपने एक हाथ में कैमरा पकड़ा हुआ था और उसका नाइट मोड आउन किया हुआ था लेकिन उससे भी कोई फायदा नहीं हो रहा था मैंने अपने एक हाथ में फ्लैश लाइट पकड़ी हुई थी और मेरे दूसरे हाथ गन के पास था ताकि अगर कोई भी अंधेरे से हम परवार करे तो बचाओ के लिए मैं फौरण उस गन का इस्तमाल कर सकूँ जैसे ही हम बिल्डिंग के बीचो बीच पहुँचे तो मुझे एक अजीब सी बद्बू का हैसास हुआ बहुती गंदी बद्बू वो बद्बू बयान करने में मुश्किल है लेकिन वो इतनी बुरी थी कि हम दोनों के नाक के बाल जल गए ये बद्बू कैसी है पता नहीं इसका नुमान लगाना मुश्किल है हम उस लंबे हॉलवे को पास करते हुए एक ऐसी जगह पहुचे जहां से हमें बाहर का नजारा देख रहा था उस कमरे की बड़ी सी दिवार टूटी हुई थी जिससे उस बिल्डिंग में सीधा खुसा जा सकता था उस दिवार के बास जंगल था दिवार के चारू और पेड़ की टहनिया बढ़ चुकी थी जो बढ़ते बढ़ते दिवार के चट तक पहुच गए थी कुछ सेकंड्स के लिए तो मुझे ऐसा लगा जैसे हम किसी जंगल में आ गए हैं जैसे ही मैंने फ्लैश लाइट कमरे की टूटी हुई दिवार पर मारी तो मरी आखे धुंदलाने लगी और मेरा हाथ कापने लगा फ्लैश लाइट भी बुझने लगी सैम्यल के पैर किसी चीज़ पर टकराया और उसके हाथ से कैमरा गिर गया नीचे गिरने की वज़ा से कैमरा तूट गया और पहसलते हुए थोड़ा आगे गर गया हम जानते थे कि अब वो किसी काम का नहीं रहा इसलिए उसे ढूड़ने के बारे में हमने सोचा भी नहीं हमने अपनी फ्लैश लाइट जमीन पर की ता कि हम देख सके कि सैम्यल किस चीज़ से टकराया था जैसे ही नज़र जमीन पर पड़ी तो मेरे दिल की धरगन रुख सी गए जमीन पर एक मरा हुआ हिरन पड़ा था उसके चिथड़े चिथड़े किये हुए थे उसके शरीर को फाड़ कर खाया गया था जमीन पर चारो और खून ही खून था मुझे फॉरण एहसास हुआ कि वो बदबू यहीं से आ रही थी तो वो खून की बदबू थी जो हमें परिशान कर रही थी लेकिन वो बदबू इतनी ज्यादा थी कि एक हिरनगी नहीं हो सकती थी जब हमने पनी फ्लैशलाइट इधर उधर घुमाई तो हमें चारो और सिर्फ खून ही खून दिखाई दने लगा और यहीं नहीं वहाँ पर किसी के पैरों के निशान भी थी बिल्कुल किसी के हाथ की तरह लेकिन उसके उंगलिया बहुत बड़ी थी लंबी से मेरा मतलब है कि एक फुट लंबी और वो दिखने में नोकीली भी लग रही थी उन हातों के निशान हर जगा थे जमीन पर तीवार उपर और यहां तक की सीलिंग पर भी ओ माई गाड़ क्या ये किसी तरह का जानवर है मुझे उस सच में लगता है कि हमें यहां नहीं होना चाहिए यार हाँ पर क्या तुम जानना नहीं चाते ऐसा कहते हुए सैम्यल उन निशानों का पीछा करने लगा वो निशान एक ही कमरे की तरफ जा रहे थी उस कमरे का दरवाजा किसी तरह टिका हुआ था और उसका ताला पूरी तरह टूटा हुआ था मेरा दिल जोड़-जोड़ से धड़क रहा था इस कमरे में आखिर है क्या कोई भी जानवर इस तरह नहीं कर सकता किसी भी जिंदा प्राणी के निशान ऐसे नहीं होते श्श्श चुप रहा हूँ सैम्यल के अंदर उस बात की खोच करने का भूट सवार था और इससे पहले कि मैं उसे रोक पाता उसने उस कमरे का दरवाजा खोल दिया जो हमने देखा उसे देख उसके सपने मुझे आज तकाते हैं वहाँ लाशों का धेर लगा हुआ था कुछ लाश ये सावो थी जबकि कुछ बुरी तरहा चीर फाड की हुई कुछ हिसे जानवरों के और कुछ इंसानों के वो कमरे के एक इंज गेहरे खून से भरा था इस कमरे की दिवारों और छट पर भी वही निशान थे अचानक हमें उस कमरे में किसी के पैरों की आहट हुई और मुझे महसूस हुआ कि हम इस कमरे में अखेले नहीं है क्या कुई हमारे पीछे हैं? नहीं, हमारे पीछे नहीं, हमारे उपर Samuel के बात सुनकर मैं डर के मारे ठंडा पड़ गया Samuel सही कह रहा था, हम दोनों ने पनी फ्लाश लाइट छट की तरफ खुमाई और जो हमने देखा उसके बात कुछ सेकंड्स के लिए हमारे अंदर हिलने की भी हिंबत नहीं रही एक आदमी कमरे के छट पर रेंग रहा था, उसे तो आदमी भी नहीं कहा जा सकता उसके सर उसके शरीर से कई ज्यादा पड़ा था, और उसके उंगली एतनी पड़ी थी कि उसका हाथ पंजे की तरह बन गया था उस प्राणी के शरीर पर कोई दवचा नहीं थी, और हमें उसकी मान स्पेशिया और नसे साफ साफ दिखाई दे रही थी सबसे भयानक उसकी आँखे थी, वो सिर्फ और सिर्फ लाल थी, बस लाल वो प्राणी एक शैतान की दरह चीखा और उसने अपना डरावना मुझ खोला और हम अपनी जान बचाता हुए चलाता हुए वहाँ से भागे हम अपने पीछे उस राक्षेस के वैरों की आवास सुन सकते थे वो जो भी था, हमारे खून का प्यासा था भागो, भागो क्रिस, भागो मैं उस तूटी हुई खिकी से बाहर पूतने ही वाला था कि बचे सैम्यल की जीख सुनाईगी मैं पीछे बड़ा और मैंने देखा कि उस राक्षेस ने सैम्यल को गर्दन से पकड़ लिया था उसने मेरी तरफ देखा और अपने बड़े बड़े दातों से मुस्कुराया सैम्यल हवा में लिटा किया जैसी उस राक्षेस ने उसे जमीन से उठा है इससे पहले कि मैं कुछ कर पाता उसने सैम्यल की गर्दन ऐसी तोड़ी जैसे की कोई तिन का उसको खाते हुए इसके मूँ से लार टबक रही थी और वो उसके मज़े लिन ही लगए मैं वहाँ और ज्यादा देर खड़ा नहीं रह सकता था पुलिस वहाँ पहुँची और जैसी उन्हें उस बिल्डिंग के अंदर और लाशे और खून दिखाई दिया और उन्हें और ज्यादा पुला लिए सैम्यल उन्हें कहीं नहीं मिला और गुस्टे में आस पास के लोगों ने उस जगह को जला दिया पुलिस वालों ने सैम्यल को घुमशिदा करार कर दिया और किसी ने मेरी बात पर यकीन नहीं किया जब मैंने उन्हें उस राक्षस के बारे में बताया इस घटना के कुछ सालों बाद मुझे उस जगह के बारे में एक चौका देने वाली सूचना प्राप्त हुई ऐसा कहा जाता है कि बहुत साल पहले जब रॉशियन स्लीव एक्सपेरिमेंट हुआ था तो कुछ वैसा ही यहां भी किया गया था ये जगह रेफ्यूजी या प्राधियों की कैद हुआ करती थी मैं नहीं जानता कि जो मैंने देखा वो सच था या नहीं लेकिन जरूर किसी एक्सपेरिमेंट ने इस प्राणी को इस राक्षस का रूप दे दिया था जो हमारे घर के पीछे इंग जंगलों में अभी भी शिकार करता है आप सभी को क्या लगता है किसी चीज को जानने के लिए जिग्यासा होना घलत है या सही उस दिन के बाद मुझे समझ आ गया कि ये कहावद जिग्यासा ने बिल्ली की जान ले ली कहां से आई मैं उससे मैं हाई स्कूल में था जब ये सब हुआ एक दिन मुझे पता चला कि मेरे घर से कुछ ही दूरी पर एक पुरानी और खाली बिल्डिंग है मैं हाल ही में अपने स्कूल के बच्चों में मशूर हुआ था क्योंकि मैं ऐसी खाली जगों पर जाता और उनकी खोच करता था इसलिए इस बिल्डिंग के बारे में जानने के बाद मेरे अंदर वहां जाने की भी उच्सक्ता बढ़ गए इसी के साथ साथ मुझे ऐसा लगता था कि ऐसा करने से मेरे पास लोगों को बताने के लिए एक मज़धार कहानी होगी जिससे की मैं सबका पसंदीदा बन जाओंगा इसी उच्छिक्ता में मैंने अपने दोस्तों इथन, क्रिस्टफर और मैथ्यो को अपने साथ चलने के लिए मनाने की कोशिश की पहले इथन हमारे साथ नहीं आना चाता था पर आखिरकार वो मान ही गया शयद वो उस अनुभव को गवाना नहीं चाता था खेर हमने अगले दिन स्कूल के बाद वहां जाने का फैसला किया उस जगह तक पैदल यातरा करना थोड़ा ठका देने वाला था क्योंकि वो बिल्डिंग जंगल के अंदर जा कर थी लेकिन हम आदे खंटे बाद वहां पहुच गए उस बिल्डिंग ने हमारी बोलती बंग कर दी वो काफी बड़ी थी उसकी दीवारे काफी गंदी हो चुकी थी उन पर पेड़ उग गय थे और कई-कई जगों पर चित्र बने हुए थे ज्यादा तर खिड़कियां टूटी हुई थी लेकिन फिर भी हमें अंदर का कुछ नहीं दिखाई दे रहा था कुछ सेकंड्स बाद हम सीडियों की तरफ चलने लगते दरवासा खुला हुआ था या फिर यूं कहें की टूटा हुआ था हम वहां से अंदर जा सकते थे हम किसी तरह सीडियों को पार करके उपर पहुँचे क्योंकि वो बहुत गंदी थी और उन पर मलबा पड़ा हुआ था तो ये है एक बार हम चारों जब दरवाजे के आगे पहुँचे तो कुछ सेकंड्स के लिए वहां खड़े हो गए पहले तुम जाओ स्टीव आखर ये तुम्हारा ही प्लान था ना है ना तुम डर तो नहीं रहे जाहिर है मैं डरा हुआ था थोड़ा साही साही अब जब हम वहाँ पहुच गए तो भी एकसाइटमेंट कम हो गए थी लेकिन मैं बात को स्वीकार नहीं करना चाहता था इसलिए मैं अंदर चला गया वह सब कुछ वैसा ही था जैसे हमने उमीद की थी उस बिल्डिंग में ज्यादा सामान नहीं था और जो भी था वो किसी काम का नहीं था तूटा हुआ था या जंग लखा हुआ था अंदर की दिवारों पर भी चितर बने हुए थे और उनमें से ज्यादा तर अभद्रे शब्द या बुरे चितर ही थे अगर यही सब मैंने कहीं और देखा हुता तो शायद मुझे उससे देखकर हसी आ जाती लेकिन उस समय ऐसा नहीं हुआ अचानक हमारे पीछे से जोड से किसी चीज की बंदोने की आवाज आई दरवाज द बहुती तेजी से बंद हुआ था और उस चीज ने हमें चौका दिया था इधन, मैथ्यू और मैंने हमारे दोस्त को आखिर में आते हुए गुस्से से देखा क्या? मैं तो बस एक छोटा सा मजाग कर रहा था या पहले कमरे की चानबीन करने के बाद हम आगे के कमरों में गए उन सभी कमरों में भी हमने वही सब देखा जो हमने पहले कमरे में देखा था जिसकी वज़ा से मैं बोर हो गया किनी वज़ाओं से मुझे लगा कि शायद इस जगा कुछ अलग होगा लेकिन वो जगा बहुत आम थी लेकिन शायद मैंने उस बिल्डिंग पर काफी चल्दी अपने निरने बना लिया था मेरा दिल जोड से धड़कने लगा जब मैंने ईथन को कमरे की आखिर में जाकर खड़ा हुआ देखा उसके चेहरे पर डर और घबरा हट थी हम सब भी जल्दी से उसके पास पहुँचे वहां की एक दिवार पर लाल रंग से लिखा था जिस पेंट से वो लिखा गया था वो चमक रहा था जैसे किसी ने हाल ही में उसे लिखा हो अचानत क्रिस्टवर हसने लगा तुम लोग अपनी शकले देखो क्या तुम वाकई में इससे डर गए वो उस दिवार के पास गया और उसने उस लिखावट को अपनी उंगली से छुआ फिर उसने अपनी उंगली हमें दिखाई और वो सुखी हुई थी अब एक किसी बेफकूफ ने लोगों को ड्राने के लिए लिए लिखा था देखो तुम लोग भी हो तो डर भोगी है ना शायद वो सही ही कह रहा था लेकिन जब आप ऐसी किसी जगह पर होते हो और ये सब देखते हो तो डर लगना जाहिर है लेकिन फिर भी अब हम उस जगह से वाकिफ हो गए थे और हमने तैय किया कि हम अलग-अलग होकर उस जगह की खोच करेंगी मैं वो पहला शक्स था जिसने उपर के माले पर जाकर खोच करने के बारे में सोचा जैसे ही मैंने अपना पहला कदम उपर के माले की सीड़ी पर रखा एक बहत गंदी बद्बू ने मेरी सांस रोकती वो बद्बू किसी चीज के सड़ने जैसी थी और मुझे डर लगने लगा यहां इस जगह पर एक लाश के लावा और क्या सड़ सकता था जिग्यासा से ज़्यादा चिंता होने की वज़ा से मैंने उस बद्बू का पीछा करने का सोचा वो बद्बू दूसरे कमरे से आ रही थी मैंने धीरे से अपना सर उस कमरे के अंदर डाला कुछ सेकिंड्स के अंदर ही मेरा उल्टी जैसा मन हो गया वहाँ पर एक जानवर मरा हुआ पड़ा था शायद वो कोई बिल्ली थी या फिर एक छोटा कुटा सच तो यह है कि वो इतनी बुरी तरह सड़ चुका था कि उससे पहचानना बहुत मुश्कल था इस बात पर मुझे यकीन है कि वो कोई इंसान नहीं था लेकिन जो भी था उसे इस तरह देखना बहुत ही मुश्कल हो रहा था और सबसे ज़्यादा बुरी बात तो यह थी कि उसकी आखे नहीं थी उसके चेहरे पर बस दो काले गहरे गड़े थे मैंने पूरी कोशिश की कि मैं उल्टी ना करूँ वैसी हलत में घड़ जाना बहुत पुश्कल हो जाता मैंने फिर अचानक अपने पीछे से सोर की अगवास सुनी वो आवास पहले कमरे से आ रही थी आख, क्रिस अब बस करो यार मैं पहले ही क्रिस्टवर के इस मजाग से तंग आ गया था मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि वो हमें डराने की लगातार कोशिश किये जा रहा था जब मैंने वो आवास दोबारा सुनी तो मुझे बहुत गुस्सा आने लगा क्रिस, अब बस बहुत हो गया, बंग करो वरना मैं फॉरन हॉल से गुजरते हुए पहले कमरे में गया जैसे ही मैं अंदर गया, मेरे अंदर भड़ा हुआ गुस्सा अब डर में बदल गया इस बार कमरे की दिवार पर लिखा था कि मैंने तुम्हें कहा कि चले जाओ यहां से मुझे लगा कि ये भी पहले की तरह कि इसने मजाग में लोगों को डराने के लिए रिखा होगा लेकिन फिर मैंने उन अक्षरों से पेंट को टपकते होए देखा इस बार वो पेंट तासा था मैं कुछ सेकेट्स के लिए वहां खड़ा रहा दर के मारे मेरे पेर्स जैसे जम से गए थे गला सूख गया था और समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूँ जैसे ही मैं उन्हें कहने वाला था कि हमें यहां से निकलना चाहिए हमें बिल्डिंग के बाहर से कुछ आवाज आने लगी उनमें से एक चलाय एक Сейчас राही लाकर बोला कि चले जाओ यहां से शायद वो पुलिस की आवास थी हम डरते हुए एक दूसरे को देखने लगे लेकिन मैथ्यू ने हमें इशारा करके उसके पीछे आने के लिए कहा जितना शांती से हो सकता था उतनी शांती से हम उसके पीछे पीछे चलने लगे और बिल्डिंग की दूसरी ओर आ गए हमने उस कमरे में घुस कर उसका दरवाजा बंद कर दिया जो शुकर है टूटा हुआ नहीं था और आसपास देखने लगे उस कमरे में एक और दरवाजा था जो शायद हमें उस बिल्डिंग के बाहर निकाल देता क्योंकि वो बंद था इसलिए मैथ्यू ने कहा कि मैं उस दरवाजे को खोल क्योंकि शायद उसे भरोसा था कि मैं ये कर सकता हूँ इसलिए नहीं कि मैं ये अक्सर करता था बल्कि इसलिए क्योंकि मुझे इसमें मज़ा आता था मैं अपने साथ लोहे का एक औजार ले गया था कि शायद जरूरत पड़ जाये तो उसकी मदद से मैं दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगा चलती चलती हाँ मैं करतो रहा हूँ उसे खोलने में मुझे जरूरत से ज्यादा समय लग रहा था और उसकी काफी बचै थी मैं घबराया हुआ था, डरा हुआ था और कहीं न कहीं मुझे ऐसा लग रहा था कि उस दरवाजे के पास मुझे कोई देख रहा है बस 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 होने वाला है वो दिर्वाजा आखिरकार खुल गया अमें एहसास हुआ कि वो बाहर जाने का रास्ता नहीं बलकि एक कमरा है जहां की हवा बहुत यजीव थी चले जाओ हम अभी उस कमरे के अंदर देख भी नहीं पाए थे कि वहां से जोर की एक आवाज आई डर के मारे मैंने अपने कुछ कदम पीछा कर लिए लेकर मैं लडखडा कर गिर गया तुम्हें यहां नहीं होना चाहिए भागो यहां से उस चोटे से कमरे में जहां एक खिड़की भी नहीं थी वहां दो कंकाल पड़े थे और उन कंकालों को देखकर यह तो जाहिर था कि वह किसी इंसान के थे डर की मारे हम चारों कमरे से बाहर भाग गए हमने इस बात की भी फिकर नहीं की कि बाहर पुलिस हो सकती है हम बस भागते रहें लेकिन जैसे ही हम बाहर के दर्वाजे की और भागने लगे तो वो बिल्डिंग तूटने लगी दीवारे कापने लगी मलवा खिरने लगा उन में से एक मेरे हाथ पर भी लगा लेकिन मैं फिर भी भागता रहा किसमत से हम सब बाहर निकला आए हमें बस कुछ जगाओं पर खरोच आई थी हैरानगी की बात ये थी कि बाहर कोई नहीं था आखिर में हम सब ने वैसला किया कि हम ये सब होने के बावजूद पुलिस को यहां की सूचना देंगे वहां के नजारे और हड़ियों के चानबीन के बात पुलिस को पता चला कि वो एक औरत की थी जो बहुत साल पहले गुमशिता हो गई थी और एक आदमी की जो जेल से भाग किया था क्योंकि वहां सिर्फ हडिया रह गई थी इसलिए वो ये पता नहीं लगा पाई कि आखिर वहां हुआ क्या था लेकिन कुछ सुराखों के होने की वज़ा से लोगों ने कई कहानिया बनाई दीवार पर चीन लटकी हुई थी और दर्वाजे पर खरोचों के निशान थे जमीन पर बहुत पुराने खून के धब्बे भी मिले नतीज़ा ये निकाला गया कि उस आदमीने उस लड़की का भरन किया उसे टॉर्चर किया और शएद उसका बलादकार भी किया और किसी तरह वो लड़की उस आदमी को हानी पहुँचा पाई लगिन इस हातापाई में कहीं नकहें वो भी बुरी तरह गहिल हो गई और इस हालत में वो दरवाजा नहीं खोल पाई इन सब के बीच मैं ये सोचता हूँ कि वो आवाज से उस दिन हमें क्या कहने की कोशिश कर रही थी चले जाओ और तुम्हें यहां नहीं होना चाहिए भागो शायद वो आदमी नहीं चाहता था कि इस जगा की छान बीन हो और उसके घिनोने काम किसी को पता चले और शायद वो लड़की हमें बचाना चाहती थी मेरा नाम एडम है और मैं भूत प्रेत का विशेशग्य हूँ और मेरे साथ काम करते हैं मेरे दो दोस्त एलसा और डिरेक हमने अपना एक यूट्यूब चैनल शुरू किया था जिसका नाम था इस चैनल में हम ऐसी जगहों की खोश करते थे जहां हमें भूत प्रेत होने की संभावना होती थी या फिर उस जगह की हमें किसी तरह सूच ना मिलती थी सच कहूं तो हमें कभी कुछ नहीं मिला हमें ज्यादा से ज्यादा कभी कभी इन जगहों पर या तो चीसे हिलती हुई दिखी या फिर कभी कुछ आवाजे सुनाई देती हुई लगी ये सब हमारा वहम भी हो सकता था लेकिन कुछ ऐसा जिससे कहा जाए कि हाँ सच में भूत होते हैं ऐसा कुछ नहीं मिला कुछ समय बाद मुझे ये सभी जगहें एक जैसी लगने लगी कोई खाली परानी जगह या फिर कोई सारवजनिक जगह जहां तरह तरह के चित्र बने थे मेरे दोस्तों और मैंने किसी भी भूत के मिलने की उमीद छोड़ी दी थी और हम ऐसी वीडियोस बनाने में अपना सारा ध्यान लगाने लगे जिसमें हम उस जगह को जितना हो सके उतना धरावना दिखा सके चाहे उसके लिए हमें नकली महौल तयार करना पड़े या भर पीछे से आते हुए डरावनी आवाजे डालनी पड़े सब कुछ सही चल रहा था जब तक हमें वो मेल नहीं आया था वो मेल हमें किसी अंजान दर्शक ने भेजा था जिसमें एक जगह के बारे में लिखा था जहां से आज तक 20 लोग लापता हुए थे और ये देश की सबसे डरावनी जगह थी जब मैंने अपने दोस्तों के साथ बैट कर इस जगह के बारे में इंटरनेट पर खोज की तो हमें पता चला कि वाकई ऐसी कोई जगह है और किसी ने भी आज तक इसके बारे में कोई वीडियो नहीं बनाई है हमने अपना समान पैक किया और फोरण उस जगह पर जाने के लिए निकल गए हम इस मौके का वो गवाना नहीं चाहते थे वाव एक भूतिय जगह होने के हिसाब से ये काफी अच्छी स्थिति में है डेरेक ने कहा एलसा और मैं वही सोच रहे थे वो घर काफी हद तक वैसा ही था जैसा की गूगल पर दिखाये गया था बस थोड़ा गंदा था वो जगह काफी बड़ी थी और आसपास की जगहों से तकरीबन तीन किलोमेटर दूरी पर बनी हुई थी अलगलग कोने से उसकी तस्वीरे लेने के बाद हमने अंदर जाने का फैसला किया आगे का दर्वाजा खुला हुआ था लेकिन वो जगह बिलकुल खाली थी इसलिए उस खुले दर्वाजे पर उस समय हमारा ध्यान नहीं गया अंदर से वो घर बहुत ही गंदा था हर जगह धूल और मकडी के जाले थे उसके अलावा वो जगह बिलकुल ठीक थी वहां रखा हुआ समान तूटा हुआ नहीं था और ना ही उसकी दिवारों पर कोई चित्र बने हुए थे बलकि दिवारों पर गाड़ा सफेद रंग किया हुआ था जो गंदा होने के वज़ा से थोड़ा काला पड़ गया था उसके अलावा घर में और कोई खराबी नहीं थी क्या ये सच है या मेरी आखे मुझे धोका दे रही है इस खाली जगह पर किसी बच्चे ने कोई भी चित्रकारी नहीं की हुई उन बच्चों का सलाव आखिर हमारी वीडियोज यही लोग देखते हैं मैंने मजाग बनाते हुए कहा सुनो इस घर में रहने वाले भूतों तुम बालिक तो हो चुके हो ना हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना डिरेक ने मजाग करते हुए कहा और हम सब हसने लगे तो हम यह कैसे करने वाले हैं गाईस मेरे ख्याल से हम यहां कुछ पिच्चर्स लेकर एक दो शॉट्स ले लेते हैं उसके बाद हम उपर फॉस फ्लोर पर चलते हैं वो देखने में ज्यादा डरावना लग रहा है सुनो डिरेक क्या तुम्हें याद है मैंने तुम्हें वैन में क्या कहा था अगर मैं पीछे से कोई गुडिया उडाऊं या कोई चीज हिलाऊं तो ऐसे बीएफ करना कि तुम्हें कुछ पता ही नहीं चला इससल लोगों की वीडियो में रुची बढ़ जाती है और वो उन्हें सची लगती है जैसे तुम काओ मैडम हमने कुछ तस्वीरे ली और कुछ डरावनी वीडियो क्लिप्स बनाई सब कुछ वैसा ही चल रहा था जैसा हम चाहते थे और अब हम उपर वाले माले पर जाने के लिए तैयार थे लेकिन एक आवास ने हमें रोक दिया जब हम पीछे मुड़े तो हमने एक टोपी वाले आदमी को देखा उसने आके के दरवाजे को बंद कर दिया और फिर हमारे सामने खड़ा हो गया अब तुम लोग बाहर नहीं जा सकते उसने हम पर हस तो है कहा इससे पहले कि हम कुछ कर पाते हमारे पीछे पांच आदमी आकर खड़े हो गए उनमें से एक आदमी ने एलसा को उसकी गर्दन से जोड़ से पकड़ लिया ताकि वो अपनी जगा से हिल ना सके दो और आदमी ने मुझे मेरी बाजूँ से पकड़ा जैसे वो यहीं काम करते हो ये वो आम लोग नहीं थे जो इन जगों पर आकर इनकी धीवारों पर चित्र बनाकर उन्हें खराब करते हैं बल्कि ये अच्छे से जानते थे कि ये क्या कर रहे हैं डिरेक्ट ने डरते हुए इधर उधर भागने की कोशिश की उसने अपना कुछ कदम बढ़ाए तो अंधिरे से दो आदमियों ने निकल कर उसे भी पकड़ लिया कौन हो तुम और तुम हमारे साथ ऐसे क्यों कर रहे हूँ मैंने डरते हुए लेकिन चिला कर पूछा जब हम यहाँ हैं तो हम मेंसे किसी का भी कोई नाम नहीं है लेटल खोस्ट हंटर्स माफ करना लेकिन हम तुम्हारे सवाल का जवाब नहीं दे सकते मुझे जाने दो आओ आओ एके करके मुझे पर अटाक करो मैं तुम्हें तुम्हारी नानी याद दिला दूँगा अपना मूँ अपनी टोपिया में चुबाते हुए भागो गए तुम यहाँ से डिरेक ने गुस्से में का डिरेक की बात को नजर अंदास करता हुए वो आदमी बोलता रहा तुम्हारी किसमत अच्छी है मैडम इसलिए मैं तुम्हारे दूसरे सवाल का जवाब दे दूगा अपने गले को साफ करने के लिए वो कुछ सेकंड के लिए रुका जस वज़ा से हम सब तुम्हारे साथ ये कर रहे हैं वो ये है कि तुम लोग पागल हो जो वहाँ अकेले आये हो वो भी बिना हतिहार के ऐसे घर में जहां से लोग गायब हो जाते हैं सच में ये कहां से तुम्हें एक अच्छी तर्कीब लगी हम सिर्फ लोगों काम और रेंजन के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं मैं जानता हूँ हम लोगों में काफी कुछ सामान है हमारी भी एक ओडियन्स है क्या? काफी बाते हो गई चलो शो शुरू करते हैं काईस जैसी उसने ये कहा एक आदमी ने कैमरा निकाल लिया और डिरेक की वीडियो बनाने लगा इदने में ही दूसरा आदमी अपने हाथ में कैची लिये उसकी तरफ बढ़ने लगा तुम्ही क्या कर रहे हो? दूर करो इससे मुझे, पागल कही के? जाने तो मुझे वरना मैं तुम सब को बाह डालूँगा डिरेक आँखों में आसू के साथ चिल्लाने लगा उसकी बात पर ध्यान ना देते हुए वो आदमी उसकी तरफ बढ़ा और उसने वो कैची उसके पेट में कुसा दी अपनी पूरी जान लगाते हुए उस आदमी ने डिरेक का पेट काट दिया डिरेक अब अपनी जान बचाने के लिए चिल्ला नहीं रहा था उसने दम दोड़ दिया इसलिए उन लोगों ने अब उससे छोड़ दिया जैसे वो जमीन पर गिरा वो दोनों आदमी जो उसे पकड़ कर खड़े थे उन्होंने अपने हाथ धरेक के पेट के अंदर डाले और उसकी अंग बाहर निकाल कर फेंग दिये मैं नहीं जानता था कि ये सब क्या हो रहा था मैंने जब मुड़कर एलसा को देखा तो वो बस उल्टी करने ही वाली थी लेकिन तब ही वो आदमी उसे पकड़ कर खड़ा था उसने एलसा के मूँ में सॉक्स डाल दी अब वो कैमरा एलसा की तरफ था वो बहुत कोशिश कर रही थी कि वो उल्टी कर दे लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा था क्योंकि वो उसके गरे में ही अटक गई थी जिस आदमी ने उसके मूँ में वो सॉक्स डाली थी अब उसने एलसा की नाक भी बंद कर दी थी एलसा का शरीर पूलने लगा और वो जोड़ जोड़ से अपने हाथ जटकने लगी कि शायद उसके हाथ कुछ लग जाए जिससे वो अपनी जान बचा सके एहे जो तुम कर रहे हुँ वो बहुत दर्दनाख है तुम एलसा की सांस लेने में मदद क्यों नहीं कर देते उस आदमी की बात का पालन करते हुए दूसरी आदमी ने अपनी जेब से एक छोटा चाकू निकाला और एलसा का गला काट दिया उसकी गले से खून और उल्टी निकलने लगी एलसा ने अब लड़ना बंद कर दिया और उसकी आँखे बंद हो गई नहीं एलसा मुझे माफ करना तुम मेरी बात पर यकीन करो या ना करो लेकिन मेरा भी इन दोनों से लगाव हो गया था जैसा तुम्हारी अपनी छोटी बेहन से है एडम क्या क्या अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि अब ये तुम्हारी छोटी से दुनिया कैसी चले मिस्टर पैरन नॉर्मल इंवेस्टिकेटर उस आदमी ने ताना मारते हुए मुझसे कहा अब तुम घर जाओगे और कहोगे कि तुम्हारी अपने दोस्तों से लड़ाई हो गए और उन्होंने तुम्हें वैन से बाहर निकाल दिया तुम यहां आई ही नहीं पुलिस की चिंता मत करो कोई तुम पर ध्यान नहीं देगा नहीं तुम्हारे पास पुछताच के लिए आएगा इस बात का ख्याल हम रखेंगे कौन हो तुम? अब से तुम कभी भी अकिले नहीं हो एडम अगर तुम हमारी खोश करने निकले या पुलिस के पास गए या फिर जो कुछ भी यहां हुआ उसके बारे में तुमने किसी को बताया को तुम्हारी छोटी बेहन तुम्हारे पेरिंट्स रिष्टेदार यहां तक की तुम्हारा कुट्टा सब मारे जाएंगे ऐसा कहकर उस आदमी ने दर्वाजा खोल दिया और जना आदमियों ने मुझे पकड़ा हुआ था उन्होंने भी मेरा हाथ छोड़ दिया मैं डरते हुए दर्वाजे की और बंडे लगा उन सब की आँखे बस मुझे ही घुर रही थी मेरे उस घर से निकलने से पहले जो आदमीती देड़ तक मुझे से बात कर रहा था उसने एक आखरी बार फिर मुझे रोग कर कहा उख एक आखरी बात तुम अपनी जॉब हंटर की जो इस नौकरी को कभी नहीं छोड़ सकते हमारे दर्शक कोच अलग ही है और वो इस बात के लिए मान गए कि अब तुम अपने दोस्तों के भूत को ढूंडने की कोच करो अब तो तुम्हें अपनी नई वीडियो के लिए आईडिया भी मिल गया उसने हसते हुए कहा हम आज के इस शो का वीडियो तुमें भेज देंगे अगर तुम इस वीडियो का एक एहम हिस्सा हो तुम इस वीडियो को देखने का बस एक ही मौका मिलेगा अगर तुमने इस रिकॉर्ड करने या किसी और को दिखाने की कोशिश की तो हमें वता चल जाएगा गुडबाई एडम अगर हम कभी भी तुमें कहीं दिखें तो हमें सब्सक्राइब करना मत भूलना मैं चाहिए जितनी भी कम कोशिश क्यों ना करूं लेकिन मेरे वीडियोज वारल होने लगी मैं अपनी खुद की वीडियोज नहीं देखता क्योंकि भले ही मैं कभी भी किसी भूत को पकड़ने में काम्याब नहीं हुआ लेकिन फिर भी मेरे सब्सक्राइबर्स मुझे बताते हैं कि उन्होंने मेरे पीछे कुछ लोगों को खड़े देखा है